हेलो स्टूडेंट्स, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक worksheet नंबर 19 करेंगे, जो कि क्लास नाइन्थ की है, सामाजिक विज्ञान लोकतांत्रिक राजनीतिक। ये worksheet 18 अगस्त 2020 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की worksheet. worksheet शुरू करने से पहले बेटा प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर दीजिए। तो आइए देखते हैं कि आज की worksheet में क्या दिया गया है। लोकतंत्र क्या है? तो देखिए आज की worksheet में बताया गया है लोकतंत्र के बारे में। लोकतंत्र, लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं को पहचानने के लिए जो पैमाना अपनाया जाता है उसके अनुसार लोगों के पास अपनी सरकार को चुनने का अधिकार होता है, तभी वह देश लोकतांत्रिक होता है। बेटा लोकतंत्र का मतलब होता है जनता का, जनता द्वारा, जनता के लिए शासन। मतलब कि जनता अपना शासक जो है वो खुद चुनती है। चुनाव में क्या करती है, वो अपना शासक वोट देती है और खुद अपना क्या करती है, शासक चुनती है। और वही चुने हुए जो प्रतिनिधित्व होते हैं वही क्या करते हैं, जो सरकार के फैसले लेने होते हैं उन फैसलों को लेती है। तो इसके लिए एक पैमाना अपनाया जाता है। पैमाना क्या है, जैसे कि अठारह उम्र की, अठारह साल के बाद में आप क्या हो जाते हैं, वयस्क हो जाते हैं और आप क्या कर सकते हैं, वोट दे सकते हैं। तो अठारह साल का क्या बनाया गया, एक पैमाना बनाया गया है कि चाहे वो किसी भी जाति धर्म किसी का भी व्यक्ति क्यों ना हो, बस भारतीय होना चाहिए, वो क्या कर सकता है, वोट दे सकता है। और वोट देना बहुत ज़रूरी होता है। तो ये याद कर लीजिएगा, जनता का, जनता द्वारा, जनता के लिए शासन, उसे हम क्या कहते हैं, लोकतंत्र की व्यवस्था। और एक भारत क्या है, एक लोकतांत्रिक देश है। तो आगे देखिए, अब लोकतंत्र शासन का एक ऐसा रूप है जिसमें शासकों का चुनाव लोग करते हैं। यहाँ पे देखो शासक जो, जो हेड होगा, जो जैसे कि चीफ मिनिस्टर मान लीजिए या प्राइम मिनिस्टर मान लीजिए, तो उनका चुनाव कौन करता है, उनका चुनाव जनता करती है। उनको जनता कुछ प्रतिनिधित्व क्या करते हैं, कुछ प्रतिनिधि खड़े हो जाते हैं इलेक्शन के टाइम पे और उनको जो उन, उनको वोट देकर जिताता है जनता। मतलब जनता खुद अपने जो प्रतिनिधि है उनका चुनाव करती है। ठीक है, अब देखते हैं आगे क्या कहना चाहता है इस worksheet में। तो यहाँ पे लोकतंत्र की कुछ विशेषताएं बताई गई हैं, तो देखते हैं क्या विशेषता है। लोकतांत्रिक सरकार संवैधानिक कानूनों का पालन करते हुए नागरिकों का अधिकारों का आदर करते हुए अपना काम करती है। तो जो लोकतांत्रिक सरकार है ना, संवैधानिक मतलब जो भी संविधान के अंदर कानून लिखे गए उनका पालन करती है और उसके अलावा नागरिकों, नागरिक अधिकारों का आदर करते हुए नाग, किसी भी नागरिक के जो मौलिक अधिकार हैं उनका उल्लंघन नहीं करती है सरकार भी, उनका आदर करते हुए अपना काम करती है। लोकतंत्र में अंतिम निर्णय लेने की शक्ति लोगों द्वारा चुने गए प्रतिनिधित्वों के पास में होती है। अब लोकतंत्र में क्या होता है, जो अंतिम निर्णय लेना होता है, सरकार को जो डिसीजन लेना होता है उस वो कौन लेगा, जो भी जनता ने प्रतिनिधित्व को चुना है वो प्रतिनिधित्व के पास में क्या होती है, शक्तियां होती हैं जिससे वो क्या ले सकते हैं, अंतिम निर्णय ले सकते हैं। आगे, लोकतंत्र में हर वयस्क नागरिक का एक वोट होना चाहिए और हर वोट का मूल्य समान मूल्य होना चाहिए। इसमें क्या कह रहे हैं कि हर वयस्क जो भी 18 से ऊपर हो जाता है, 18 की आयु से, उसके पास वोट देने का अधिकार है। और ये कहा गया कि वोट, सबका वोट समान है। ऐसा नहीं है कि अगर अमीर के वोट की ज़्यादा वैल्यू है, गरीब के वोट की कम वैल्यू है, या कोई और जाति है उसकी अलग वोट की वैल्यू है, कईयों की नहीं है, ऐसा नहीं है। चाहे वो किसी जाति धर्म किसी से भी बिलोंग करता, चाहे वो अमीर हो चाहे वो गरीब हो, सबकी वोट की क्या है, समान मूल्य है। सभी के वोट का क्या है, समान मूल्य है। लास्ट देखते हैं क्या दिया गया है इसकी विशेषता। लोकतंत्र निष्पक्ष और स्वतंत्र चुनाव पर आधारित होना चाहिए। लोकतंत्र क्या है, इसके लिए चुनाव करते समय एक तो क्या होना चाहिए, निष्पक्ष होना चाहिए और स्वतंत्र चुनाव पर पूरी तरह से आधारित है, ताकि सत्ता में बैठे लोगों को जीत हार के समान अवसर मिल सके। अब मान लो अलग अलग पार्टी है तो सबके पास में क्या होना चाहिए, जीत और हार का समान अवसर होने चाहिए। अगर देखो पक्षपूर्ण पक्षपातपूर्ण अगर ये चुनाव किए जाएंगे तो एक पार्टी हर बार जीतती ही जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं होता, कभी ये पार्टी जीतती है, कभी दूसरी राजनीतिक पार्टी जीतती है। वो क्यों हो पाता है, क्योंकि निष्पक्ष और स्वतंत्र चुनाव होते हैं। तो आइए इसके क्वेश्चन आंसर करते हैं। क्वेश्चन आंसर करने से पहले बेटा प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं क्या है क्वेश्चंस। लोकतंत्र किसे कहते हैं? तो बेटा जनता का, जनता द्वारा, जनता के लिए शासन, इसे हम क्या कहते हैं, लोकतंत्र कहते हैं। तो आइए देखिए इसे किस तरह से लिखेंगे हम। देखिए क्या होगा बेटा आंसर। लोकतंत्र से तात्पर्य जनता का, जनता के लिए, जनता द्वारा शासन है, अर्थात जनता स्वयं अपने लिए प्रतिनिधित्व चुनते हैं और चुने हुए प्रतिनिधि शासन करते हैं। जनता का, जनता द्वारा, जनता के लिए शासन ही लोकतंत्र शासन कहलाता है। तो ये फर्स्ट का आंसर है बेटा, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं बच्चे। देखिए क्या लिखा गया, लोकतंत्र में प्रमुख फैसले लेने का अधिकार किसके पास होता है? अभी मैंने बताया लोकतंत्र में प्रमुख फैसले लेने का अधिकार जनता द्वारा चुने गए प्रतिनिधित्व के पास में होता है। आइए देखते हैं, देखिए क्या होगा। लोकतंत्र में फैसले लेने का अधिकार जनता द्वारा चुने गए प्रतिनिधियों के पास में होता है। जो भी जनता द्वारा चुने गए हैं ना प्रतिनिधि, उनके पास में क्या होता है, फैसले लेने का अधिकार होता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। एक व्यक्ति एक वोट से आप क्या समझते हैं? मैंने अभी आपको बताया कि सभी वोट क्या है, बराबर हैं, उसमें जाति धर्म नहीं देखा जाता है। तो एक व्यक्ति और एक वोट का मतलब ही यही है कि सबको समान अधिकार हैं वोट देने के, ठीक है। आइए इसका आंसर देखते हैं बेटा। देखिए क्या होगा इसका आंसर। एक व्यक्ति एक वोट से तात्पर्य है कि भारत में रहने वाले सभी व्यक्ति समान हैं। एक व्यक्ति चुनाव के समय सिर्फ एक बार ही वोट डाल सकता है। वोट डालते समय जाति, धर्म, भाषा आदि के बारे में न सोचकर सबको समानता का अधिकार दिया जाता है। सभी नागरिकों द्वारा डाला गया वोट समान होता है। ऐसा नहीं है कि कोई अमीर वोट डाल रहा है तो उसकी वैल्यू ज़्यादा है, मैंने अभी आपको बताया गरीब डाल रहा है तो उसकी वैल्यू कम है, ऐसा नहीं होता है बेटा। सॉरी बेटा इसके लिए।
आइए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अब बेटा लास्ट क्वेश्चन करते हैं, लोकतंत्र में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव क्यों होने चाहिए? तो हमने अभी देखा कि सब राजनीतिक पार्टियों को बराबर अधिकार होना चाहिए जीत और हार का। तो आइए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा बेटा। देखिए क्या होगा बेटा इसका आंसर, लोकतंत्र में निष्पक्ष चुनाव होने चाहिए, स्वतंत्र भी लिख लीजिएगा इसके साथ में, स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव होने चाहिए क्योंकि इससे सभी राजनीतिक पार्टियों को जीत हार के समान अवसर मिलते हैं। अब निष्पक्ष होंगे तो क्या होगा, सभी को जीत और हार के समान अवसर मिलेंगे। निष्पक्ष चुनाव होने की वजह से ही, देखिए क्या है आगे, लोकतंत्र में जनता द्वारा चुना हुआ प्रतिनिधि ही जीत सकता है। अगर निष्पक्ष चुनाव होंगे तभी तो क्या होगा, जिसे जनता ने चुना होगा वही क्या बन सकता है, प्रतिनिधि बन सकता है। तो हमारे बेटा फोर्थ क्वेश्चन हो गए हैं चारे, अपनी worksheet कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you students.